SS Rajamouli Shahrukh Khan के साथ मिलकर के एक बहुत ही धमाकेदार मूवी बनाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, SS राजामौली जो कि RRR और Bahubali जैसी सुपर डुपर हिट फिल्म बनाने वाले Shahrukh Khan के साथ मिलकर के बहुत ही ज़बरदस्त मूवी लॉन्च करने वाले हैं। दोस्तों दोस्तों इस फिल्म की लागत लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए की होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, एक हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ करोड़ रुपए तक की इस फिल्म की बजट होने वाली है। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, S S Rajamouli South Indian cinema की बहुत ही सुपर डुपर हिट डायरेक्टर हैं। जी हाँ दोस्तों, और Shahrukh Khan अपने बॉलीवुड के किंग खान। जी हाँ दोस्तों, इस समय Shahrukh Khan की मूवी jawan रिलीज हुई है, जब से बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है। दोस्तों लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई कर चुकी है। इस फिल्म की लागत थी तीन सौ करोड़ रुपए। दोस्तों फिल्म jawan को Shahrukh Khan की पत्नी गौरी खान ने प्रोड्यूस किया है और साउथ के जाने माने डायरेक्टर एटली ने इसको डायरेक्ट किया है। दोस्तों ज़्यादातर कलाकार इसमें साउथ के ही हैं। और दोस्तों अब तक बॉलीवुड में जो भी फिल्में बन रही हैं धीरे धीरे ये लोग साउथ की ओर बढ़ते चले जा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों जितनी इसमें सा-, सांस्कृतिक तौर पे फिल्में जो बन रही हैं और ज़्यादातर साउथ की फिल्में इतनी अच्छी बनती हैं, उसमें सब कुछ अच्छे तरह से दिखाया जाता है दोस्तों, इसलिए साउथ की फिल्में आजकल हिट होती चली जा रही हैं। और हमारा बॉलीवुड धीरे धीरे दोस्तों इतना बेकार चला गया है कि कोई बॉलीवुड की फिल्मों को नहीं देखा देख सकता, क्योंकि दोस्तों उसमें कुछ अब ऐसा नहीं रह गया है। तमाम चीज़ें जो हैं कि बदल चुकी हैं पहले से, और धीरे धीरे इसमें बोलचाल लैंग्वेज भी धीरे धीरे बेकार होता चला जा रहा है। इसलिए बॉलीवुड की सारी फिल्में एक के बाद एक फ्लॉप होती चली जा रही हैं। दोस्तों पिछले कुछ सालों में देखा जाए तो सारी बॉलीवुड की फिल्में धीरे धीरे साउथ की ओर रुख कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, सिंघम हुआ, चाहे राउडी राठौर हुआ और चाहे फिल्म jawan हुई। दोस्तों साउथ की ओर लोग बढ़ रहे हैं और अच्छी अच्छी फिल्में निकाल रहे हैं बॉलीवुड में भी, इसलिए जो भी मूवी है ज़बरदस्त हिट हो रही है। दोस्तों Bahubali आप जानते ही हैं कि कितनी ज़बरदस्त मूवी थी, एक के बाद एक इतनी सारे रिकॉर्ड तोड़ी थी, तहलका मचाई थी, कई सालों तक उसको लोग सपोर्ट करते रहे। आज भी Bahubali आप देखेंगे तो देखने का बार बार मन करेगा आपको। दोस्तों Bahubali के बाद bahubali 2 आई थी फिल्म, क्योंकि दोस्तों Bahubali की फिल्म जो है अधूरी रह गई थी, उसकी कहानी आगे की जो है bahubali 2 में दिखाया गया है। दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया है इसको SS राजामौली ने। और दोस्तों उसके बाद आप लोग देखे थे RRR. जी हाँ दोस्तों, ट्रिपल आर मूवी को लेकर के आए थे SS राजामौली, जिसमें अजय देवगन, ram charan तेजा और अल्लू अर्जुन ने इसमें काम किया था। जी हाँ दोस्तों, इस समय दोस्तों Jawan movie Shahrukh Khan की सुपर डुपर हिट साबित हो रही है और पूरे देश विदेश में लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई कर चुकी है। और दोस्तों ये फिल्म डेली एक से बढ़कर एक नया कीर्तिमान करते चली जा रही है। दोस्तों आज तक की बॉलीवुड में सबसे सफल मूवी jawan है Shahrukh Khan की। जी हाँ दोस्तों, इतने कम दिनों में एक हज़ार करोड़ रुपए को पार कर जाने वाली ये फिल्म बन चुकी है। दोस्तों इसकी कहानी इतनी ज़बरदस्त है, इसमें Shahrukh Khan ने इतने अच्छे से रोल अदा किया है अपना। इसमें दोस्तों डबल रोल करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर आप ये पूरी मूवी देखते हैं तो आपको इसमें Shahrukh Khan का एक दो नहीं बल्कि तीन से चार रोल आपको देखने को मिलेंगे।
दोस्तों इतनी ज़बरदस्त कहानी इसकी है। यह फिल्म अगर बननी चाहिए थी दोस्तों तो कम से कम तीन से चार घंटे की बनती, क्योंकि इसकी कहानी इतनी अच्छी है कि इसका कहानी इतना लंबा चौड़ा है, लेकिन बहुत ही इसमें फास्ट दिखाया गया है। दोस्तों इसमें कोशिश ये किया गया है कि हमारे आम जनता तक ये मूवी जो पहुँचे एक संदेश के तौर पर पहुँचे पहुँचे, क्योंकि दोस्तों इसमें कहानी इतनी अच्छी है कि हर किसी को समझ में आती है और हमारे सच्ची रियल घटने की घटना है इसमें, जो हमारे समाज में घट रहा है, जो करप्शन हमारे देश में फैला हुआ है, उसको हटाने के लिए इसमें जनता को जागरूक करने के लिए ये मूवी बनाई गई है। इसलिए दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, काफ़ी अच्छी मूवी है, हर कोई सपोर्ट कर रहा है। अगर आप भी दोस्तों ये पिक्चर देखे होंगे jawan shahrukh khan की तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दीजिए। अगर नहीं देखे होंगे तो आप लोग हम तो कहेंगे बिल्कुल ज़रूर देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि SS राजामौली शाहरुख खान के साथ ये फिल्म आगे क्यों बनाने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों आज भी बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान सुपरस्टार हैं और सुपरस्टार थे और सुपरस्टार रहेंगे भी। इसलिए दोस्तों SS राजामौली शाहरुख खान के साथ मिल करके एक बहुत ही ज़बरदस्त मूवी लॉन्च करने वाले हैं, जो कि शायद अब तक की इतिहास की सबसे बड़ी मूवी होगी और सबसे ज़बरदस्त कमाई करेगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।